तो गाइस CBLU Chaudhary Bansilal university ने तीन नई नोटिफिकेशन जारी करी हैं। ये नोटिफिकेशन है रीअपियर और रेगुलर के जो फॉर्म भरे जा रहे थे ओल्ड सेमेस्टर के लिए, उनकी डेट को एक्सटेंड होने को लेकर, ठीक है। तो डेट एक्सटेंड की गई है कुछ फॉर्म्स की, तो वो कौन से कौन से फॉर्म है जिनकी डेट एक्सटेंड हुई है, तो ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले यहाँ पे यूजी फर्स्ट सेमेस्टर की, ठीक है ना, यूजी फर्स्ट सेमेस्टर के फॉर्म भी चले हुए थे, उनकी डेट बार बार एक्सटेंड हो रही थी। ये है मेन और रीअपियर के, तो विदाउट लेट फीस यहाँ पे चार तारीख कर दी गई है। चार मार्च तक आप बिना लेट फीस के आप अपना फॉर्म सबमिट करवा सकते हैं कॉलेज से, ठीक है। उसके बाद पाँच तारीख और सात तारीख तक आपके, पाँच से लेकर सात तारीख तक आपके पाँच सौ रुपये लेट फीस लगेगी और उसके बाद आपकी आठ तारीख और नौ तारीख को लगेगी एक हज़ार रुपये। इसका मतलब ये है, इस फॉर्म की डेट से पता लग गया कि भी जो फर्स्ट सेमेस्टर के रीअपियर के पेपर हैं वो आपके मार्च के फर्स्ट वीक से आगे जाएंगे, ठीक है ना। मतलब जो एग्जामिनेशन होने वाले हैं वो आपके सेकंड वीक के बाद होंगे, ठीक है। मतलब आपके पंद्रह मार्च, सोलह मार्च या अप टू बीस मार्च तक आपके एग्जामिनेशन स्टार्ट हो पाएंगे फर्स्ट सेमेस्टर के, ठीक है, यूजी के। उसके बाद ये देखिए, उसके बाद ये फॉर्म है PG first semester and third semester, ठीक है ना। ये है स्पेशल केस के भी दिए गए हैं, यहाँ पे देख लेते हैं इसको कम, एक बार कंप्लीट देख लेते हैं। It is notified for information to all concern that the special chance for PG odd semester, ये सत्रह से उन्नीस के फॉर्म है भाई, ठीक है ना। सत्रह से उन्नीस का जो बैच है बच्चों का, उनके लिए फॉर्म है, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर सत्रह से उन्नीस पीजी जो डेट एक्सटेंड हुई है तेईस तारीख से दस तारीख तक आप फॉर्म सबमिट करवा सकते हैं, मतलब दस मार्च तक, ठीक है ना। तो PG first and third semester के, ठीक है ना, ये भी एग्जामिनेशन है जो आपके दस तारीख से पहले नहीं होने वाले, ठीक है ना। ये भी आपके लगभग ये लगा लो कि अठारह से बीस तारीख को आपके स्टार्ट हो पाएंगे, ठीक है ना। और इनकी जो फीस रहने वाली है ये स्पेशल है, स्पेशल चांस है, तो फाइव थाउजेंड आपके स्पेशल चांस है और प्लस सेवन फिफ्टी, सात सौ पचास रुपये आपकी नॉर्मल जो फीस होती है वो, ठीक है। उसके बाद जो थर्ड नोटिस है, ये नोटिस है पीजी फर्स्ट सेमेस्टर, जो मेन और रीअपियर के बच्चे हैं जिनका स्पेशल चांस नहीं है, मतलब उन्नीस के बाद के जो बच्चे हैं, ठीक है ना, जैसे अठारह, उन्नीस और बीस में जो एडमिट हुए हैं उन बच्चों के लिए, ठीक है। PG first semester main and reappear और साथ में B A L L B seventh semester, ठीक है। तो B A L L B seventh semester and PG first semester main and reappear, तो विदाउट लेट फीस इनकी भी डेट रहने वाली है चौबीस तारीख से। यहाँ पे देखिए चौबीस तारीख दी गई थी पहले, तो चौबीस तारीख एंड हो गई, तो अब ये चार तारीख तक चलेंगे, ठीक है। तो चार मार्च तक ये फॉर्म भरे जाने हैं, ठीक है। उसके बाद पाँच और सात मार्च को आपकी लेट फीस लगेगी फाइव हंड्रेड, ठीक है। और उसके बाद आठ तारीख और नौ नौ तारीख को थाउजेंड रुपीज़ लेट फीस हो जाएगी, ठीक है। PG first semester reappear and main, okay. उसके बाद B A L L B seventh semester same date है, चौबीस से आपकी चार तारीख जो चार मार्च तक आपकी नॉर्मल फीस। उसके बाद पाँच और सात मार्च को, पाँच से लेकर सात मार्च तक आपकी फाइव हंड्रेड एक्स्ट्रा, और उसके बाद आपकी आठ और नौ तारीख को मार्च में थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो रहा है, जो ये जो शेड्यूल अभी मैंने बताए हैं जो फॉर्म के, तो इनसे अलावा मान लो थर्ड सेमेस्टर जो रीअपीयर के एग्ज़ाम है, ठीक है ना, रेगुलर और रीअपीयर के जो थर्ड सेमेस्टर के पेपर हैं यूजी के, वो पेपर आपके मार्च के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो सकते हैं। उसके अलावा सारे के सारे जो एग्ज़ाम हैं वो एग्ज़ाम आपके दस तारीख के बाद ही होंगे, मतलब पंद्रह या बीस तारीख के आसपास जाएंगे, ठीक है, यूजी पीजी के फर्स्ट सेमेस्टर के। और यहाँ पे जो स्पेशल हमने बताए हैं अभी, ठीक है। तो वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को क्विट करते हैं। Thanks for watching.